Samsung S24 सीरीज में भर भर के AI एड़ किया गया है, यहां तक की कीबोर्ट में भी AI है अगर आपको AI वाला कीबोर्ट अपने किसी non Samsung डिवाइस या किसी old Samsung डिवाइस में चाहते हो तो इसके लिए आप Best Android Apps of February 2024 की लिस्ट के पहले नमबर के अप टाइप ली का यूज कर सकते हो इसमें आपको Samsung के AI कीबोर्ट से ज्यादा AI फीचर्स मिलेंगे इसमें आप live कोई भी prompt टाइप करके उसका response डिरेकली कहीं भी जनरेट करके पेस्ट कर सकते हो लाइक email वगेरा लिखना इंस्टेंट किसी message का अलग-अलग tone में एक better reply दे सकते हो किसी text को process करके check कर सकते हो कि वो crane sound कर रहा है या वो AI generated है या उसमें कुछ mistake है या कोई fact भी check कर सकते हो और भी काफी सारे इसके लावा इसमें आपको एक bundle मिलेगा जिसमें आपको अलग-अलग category से related काफी सारे text मिल जाएगे जिनका use आप situation के साब से कर सकते हो बाकि इसमें आपको tinder वगेरा या अपनी class को impress करने के लिए एक अलग से section मिलेगा जिसमें आपको काफी सारे अलग-अलग categories मिल जाएगे और हर category में आपको उससे related text मिल जाएगा इसके अलावा इसमें आपको translation का option मिल जाता है keyboard के size और भी चीज़ों को customize करने का option मिल जाता है बाकि इसमें अगर आप space key पे hold की रहते हो तो ये पूरा touch pad में change हो जाएगा जिसके तुरू आप text वगेरा एक साथ select कर सकते हो अब इसमें आपको कुछ response paid देखने को मिलेंगे बट उसका भी solution है आपको बस इनके newsletter के लिए sign up करना है and sign up करते ही आपको इसका एक महिने का premium plan free में मिल जाएगा nothing phones में एक feature है जिसके तुरू आप अपने किसी भी app के icon को काफी large कर सकते हो and अब ये same feature आप अपने किसी भी android device में use कर सकते हो वो भी इस list के दूसरे number के app giga icon के तुरू basically ये एक visit है आपको बस इसके visit को अपने home screen पे add करना है and अपने उस app को select कर लेना है जिसके icon को आप बड़ा करना चाहते हो and select करते ही उस app का icon कुछ ऐसे so होने लगेगा आप चाहो तो इसके size को अपने इस आप से adjust कर सकते हो to be honest मुझे इस app को यूज करने से पहले ये लगा था कि ये दिखने में काफी cringe लगेगा बट ऐसा नहीं है ये दिखने में काफी cool लग रहा है तो एक बार जरू try करना आपके साथ भी अकसर ऐसा होता होगा कि अगर आप कहीं कोई text type कर रहे हो basically ये आपके हर उस text को save करता है जिसको आप type करते हो या कहीं से copy करते हो and उन सब text को date and time के साब से आप इसके app में देख सकते हो even आप ये भी देख सकते हो कि आपने कौन से app में क्या type किया था and जब आपने वो type किया था तो आपके phone की battery कितनी थी and इन सारे text को आप दुबारा copy करके यूज भी कर सकते हो इसके app में आपको text typing and clips का अलग-अलग section भी मिल जाएगा and अगर आप चाहते हो कि कुछ specific apps के text ये save ना करे तो उन apps को आप manage apps वाले option में आके off कर सकते हो अगर आप किसी occasion या bird devices के manual reply नहीं देना चाहते हैं तो इसके लिए आप STFO app का यूज कर सकते हो आपको इस app में plus पे tap करना है and नीचे आपको एक reply का option मिलेगा इस पे tap करके आपको पहले वो reply add करना है जो आप देना चाहते हो like यहां में लिख देता हूँ same to you फिर save rule पे tap कर देना है and फिर आपको reply वाले template पे click करना है and एनी app पे tap करके आपको वो app select करना है जिस पे आप auto reply देना चाहते हो आप एक साथ कई सारे apps को select कर सकते हो फिर आपको phrase पे tap करके add phrase पे tap करना है and वो phrase डालना है जिस पे आप auto reply देना चाहते हो जैसे यहां में लिख देता हूँ happy holy आप चाहों तो काफी सारे phrase add कर सकते हो and इसके बाद apply filter पे tap करके save rule पे click कर देना है अब जब भी आपको whatsapp या selected app में कोई happy holy लिख के भेजेगा तो automatic उसको same to you का reply चला जाएगा make sure कि आपने जो भी आप auto reply के लिए select किया है उसका notification बन ना हो क्योंकि अगर notification बन लोगा तो इस app को पता नहीं चलेगा कि आपको कोई message receive हुआ है बाकी auto reply के अलावा इसमें आपको काफी सारे useful features मिल जाते हैं जिनको आप एक specific message या app के लिए set कर सकते हो recently Microsoft ने अपना separate AI app Microsoft Copilot Android के लिए launch कर दिया and सबसे अची बात इस app की यह है कि इसमें आप free में GPT4 का यूज करके कोई भी image या response generate करा सकते हो all you need to do is कि इसमें आपको बस Microsoft account से sign in करना होगा and you are good to go अगर आप pixel device के official global search bar को अपने किसी भी device में यूज करना चाहते हो तो इसके लिए आप इस list के 6th number के app pixel search का यूज कर सकते हो basically ये एक visit है इसके visit को home screen पे set करने से पहले आपको इसके app को open करके इसके सारे permission को granted कर देना है and इसके search bar को home screen पे add कर देना है and अब अगर आप इसमें कुछ भी search करते हो तो ये online के साथ साथ आपके offline के files को भी soak करेगा यानि जो भी files आपके device में वो भी इसमें दिखेंगे तो काफी useful है try जरूर करना अगर आप छोटी छोटी चीजों के लिए कई सारे apps अपने phone में नहीं रखना चाहते या install नहीं करना चाहते तो इसके लिए आप इस list के 7th number के app tool को try कर सकते हो इसमें आपको हर category से related काफी सारे tools मिल जाएंगे like text tools, image tools, calculation tools, development tools and और भी बहुत सारे तो काफी useful app है try जरूर करना recently मुझे play store पे एक बहुत ही तगड़ा offline music player मिला जिसका नाम में music 7 pro and सही बताऊं तो इसमें बहुत सारे features हैं I mean एक music player में जितने सारे features होने चाहिए वो तो हैं ही बट उसके अलावा इसमें आपको काफी cool themes मिल जाते हैं वो भी free साथ इसमें आपको अलग-अलग style के fluid animation मिलते हैं color customization मिलता है इसमें आप fonts मदल सकते हो और बहुत सारे बट जो सबसे बड़ा feature मुझे लगा वो है इसका wifi player I mean आप अपने device के songs को same wifi से connected दूसरे devices में इसके web player के तुरू play कर सकते हो और ये काफी smooth work करता है तो overall बहुत ही तगड़ा offline music player है तो try जरूर करना wallpapers के लिए तो आपने काफी सारे wallpaper app यूज करे होंगे पर जो इस list में 9 नमबर पे wallpaper app है जिसका नाम है rhythm wall इसमें आप खुद का wallpaper AI के थूँ generate करा सकते हो इसमें आपको काफी high quality के AI generated wallpapers मिल जाते हैं जिनें आप download कर सकते हो साथ इसमें आपको अलग अलग categories भी मिल जाते हैं और प्लस आप daily इसमें 5 wallpaper AI की थूँ खुद का prompt दे के generate भी कर सकते हो और generate हुए wallpaper को आप 4X तक आप scale भी कर सकते हो तो काफी सही app है ट्राइ जरूर करना अगर आप अपने device में normal wallpaper यूज करते करते बोर हो गयो तो अब आप try करो super wallpapers जिसमें आपको आपके lock screen पे कुछ ऐसा wallpaper दिखेगा और जैसे ही आप अपने phone को unlock करोगे तो वो ही wallpaper कुछ ऐसे transform हो जाएगा अगर आप अपने phone को charge करते हो कुछ ऐसे charging animation भी देखने को मिलेगा वो भी sound के साथ अब इनको download करने के लिए आपको इस list के आखरी number के app Pika super wallpapers की जरूरत पढ़ेगी और इसमें आपको काफी सारे super wallpapers मिल जाएंगे जिनको आप download करके एक click में apply कर सकते हो तो ये थे top 10 best android apps of February 2024 I hope ये apps आपको पसंद आये होंगे I hope ये वीडियो आपको पसंद आये होगी अगर ये apps और वीडियो आपको पसंद आये हो तो इस वीडियो को एक like कीजिएगा इन 100 apps में से concept आपको सबसे बढ़िया लगा ये वीडियो आपको कैसी लगी कॉमेंट में जरूर बताईगा बागी अगर आप चैनल पे नए हो और आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही more interesting take stuff के लिए चैनल को सबस्क्राइब भी कर लीजिएगा तो तब तक के लिए thanks और watching मिलते हैं नई वीडियो के साथ See you soon